देखो यार, डर सबको लगता है, गला सबका सूखता है। और मैं आपको बता दूं कि मेनी ऑफ टाइम्स मैंने इस वीडियो को बनाने के लिए सोचा और फाइनली आपके सामने ले आया। तो मैं पहले ही इस बात को दावे के साथ कह सकता हूं कि आप अभी तक जितने भी वीडियोस देखे होंगे, ये उन तमाम वीडियोज में से सबसे ज्यादा ऑनेस्ट और सबसे ज्यादा बेनिफिशियल आपके लिए होने वाला है। तो बच्चों, सबसे पहले आपको ये जानना चाहिए कि UPSC का बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है, उसकी एलिजिबिलिटी क्या है, और वो है आपका ग्रेजुएट होना या अपीयरिंग होना लास्ट ईयर में। कहीं भी ये ऑफिशियली मेंशन नहीं देखने को मिलता है कि देश के या विदेश के किसी केंद्रीय, राजकीय या अन्यथा कॉलेजेस से आप पढ़ाई करोगे तभी आप UPSC का फॉर्म डाल पाओगे और ये सरकार आपको UPSC के थ्रू कोई भी पद देगी। सरप्राइजिंग बात यह है कि इतने के बावजूद ये क्वेश्चन बार-बार हमें सुनने या देखने को मिलता है कि UPSC के लिए बेस्ट यूनिवर्सिटी कौन सा है। और यही रीजन है कि आज ये वीडियो बनाया जा रहा है और इस वीडियो को बनाने से पहले मुझे खुद बहुत सोचना पड़ा, क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि यूट्यूब के बाकी वीडियोज की तरह बस ऐसे ही बातें करके निकल जाऊं। वैसे कुछ वीडियोज बहुत अच्छे भी हैं, जैसे कि मुझे विकास दिव्यकीर्ति सर के वीडियोज काफी अच्छे लगते हैं, और भी कुछ ऐसे लोग हैं जो अच्छे वीडियोज बनाते हैं और उनके सजेशंस जो हैं वो कहीं ना कहीं बड़े ही बेहतर होते हैं आपके जीवन के लिए। आप यूं समझ लो कि ये वीडियो भी आपके जीवन में एक नया मोड़ लाने वाला है। सो प्लीज पहले ही मैं बता देता हूं आपको कि इस वीडियो को आप जरूर देखिएगा। आपको UPSC करना है नहीं करना है, लेकिन आप इस वीडियो को देखोगे, क्योंकि UPSC का बस यही मतलब कभी नहीं हो सकता है कि आपको एक पद दिया जाएगा, आप किसी जिले के सबसे बड़े पद पे होगे या किसी मिनिस्ट्री के आप पद पे होगे, ऐसा मत सोचे। UPSC इसलिए भी करना चाहिए उसकी तैयारी जिससे कि आपको बेसिक नॉलेज हो जाए और आप एक अच्छे व्यक्तित्व का निर्माण कर सके खुद के अंदर, क्योंकि उसका जो सिलेबस है और जब वो आप हार्ड वर्क करते हो, स्मार्टनेस उसमें दिखाते हो, तो कहीं ना कहीं आप अपना खुद का चरित्र बना रहे होते हो। आने वाले समय में आपको बोलने का, बात करने का लहजा समझ में आता है, आप सही गलत का फर्क पता कर सकते हो। UPSC की तैयारी इसलिए भी करनी चाहिए आपको, इसलिए भी करनी चाहिए जिससे आप देश के ज्योग्राफी के बारे में जान सको, हमारे यहाँ की राजनीति के बारे में जान सको, हमारे यहाँ के इतिहास के बारे में जान सको, हमारे यहाँ के आध्यात्मिक के बारे में जान सको, यहाँ के आधुनिकता के बारे में जान सको। UPSC की तैयारी इन तमाम चीजों के लिए करनी चाहिए। और जब UPSC घर घर पहुंचने वाली एक प्लेटफॉर्म बन जाए, अब UPSC की तैयारी आप अपने खुद के लेवल पे स्वयं की।
रिस्पॉन्सिबिलिटीज की बेसिस पे अगर आप कर सकते हो तो ऐसे में UPSC के बारे में एक बार सोचना जरूर चाहिए। बाय द वे मैं ज्यादा टाइम लॉस नहीं करूंगा। सो फाइनली आज के वीडियोज के मेन मुद्दों पर बात करूंगा। मैं ऑनेस्टली बता रहा हूं, ऐसे वीडियोज आप नहीं ढूंढ पाओगे, नहीं मिलेंगे, क्योंकि मैं पूरे एक्सपीरियंसेस के साथ बनाया हूं और काशी हिंदू विश्वविद्यालय के छात्र होने के नाते BHU के पूरे निचोड़ को मैंने डाला हुआ है, इलाहाबाद के एक्सपीरियंसेस को डाला है, DU JNU के एक्सपीरियंसेस को डाला है, आईआईटी नीट तक के लोगों से मैंने बात करी और कई सारे आर्टिकल, न्यूज रेफरेंसेज, हेडलाइंस पढ़ने के बाद ये वीडियो बना रहा हूं। सो मुझे बहुत कॉन्फिडेंस है कि इस वीडियो को देखने के बाद आपके जीवन में एक बदलाव आना तय है। तो फाइनली आज हम लोग बात करने वाले हैं कि UPSC के लिए हमारे देश में बेस्ट यूनिवर्सिटीज कौन सी है और उसका चुनाव कैसे करना है। साथ ही साथ आप देख रहे हैं cuet Pathshala, आपसे का बहुत बहुत स्वागत है। चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें और ये वीडियो आपको अगर अच्छा लगता है तो अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। आपको कोई बात बार बार परेशान करती है तो डिस्क्रिप्शन में एक नंबर है, आप व्हाट्सएप करके किसी पर्टिकुलर टाइम पे काउंसलिंग भी करा सकते हो, पर्सनली मैं सजेस्ट करूंगा, और आप कॉमेंट पिन कर सकते हो, आप अपने वीडियो का जो भी एक्सपीरियंसेस है वो शेयर कर सकते हो। आइए शुरुआत करते हैं इस वीडियो के बारे में। देखो, UPSC जो है बेसिकली हम लोग सबसे पहले इस वीडियो में ये जानते हैं कि आजकल UPSC का बेस्ट रिजल्ट कौन किस प्रकार की यूनिवर्सिटीज दे रही है और वो क्यों दे रही हैं। आप लोग जब भी रिजल्ट आता है, अभी 15-20 दिन भी नहीं हुआ है रिजल्ट आया है, आप लोग ने देखा भी होगा। सबसे अच्छी बात यह है कि UPSC का एग्जाम बड़े ही टाइम से होता है, बहुत ही फिक्स टाइम से होता है और उसके रिजल्ट भी बहुत टाइम से रिलीज हो जाते हैं। थैंक गॉड हमारे देश में कम से कम ये पर्टिकुलर एग्जाम ऐसा है जिसका चुनाव, जिसका पूरा का पूरा प्लानिंग बहुत ही प्लानिंग के साथ हो रहा है, ठीक है, बहुत ही फिक्स है, उसमें कोई भी पॉल्यूशन नहीं है, कोई भी ट्रैफिकिंग नहीं है, सब कुछ बहुत बेहतर तरीके से चल रहा है। अब आपको जब रिजल्ट आता है तो ये भी सुनने को मिल, मिलता होगा कि देखा जा रहा है कि जो लोग भी क्वालिफाई कर रहे हैं वो कहीं ना कहीं इंजीनियरिंग कर चुके थे, कहीं ना कहीं वो ऑलरेडी मेडिकल की पढ़ाई कर रहे थे या पढ़ कर, कर चुके हैं। तो जो मैक्सिमम टॉपर्स के बीच का परसेंटेज है, मान लो टॉप 100 में लेता हूं, उसमें लगभग 50-60% जो है वो जनरली इसी टाइप के बैकग्राउंड से आते हैं। लेकिन अब मुद्दा यह है कि सर आज जो वीडियो बना रहा हूं तो ह्यूमैनिटीज वालों के लिए है, तो जाहिर सी बात है कि हम लोग ह्यूमैनिटीज के भी यूनिवर्सिटीज को फोकस करते हैं। जब हम लोग नीट और IMS means IMS and IIT colleges को अगर हम लोग हटा देते हैं, सपोज कि हम लोगों ने ऊपर की इस पॉइंट को हटा दिया, आईआईटी एंड आईएमएस के ऑप्शंस को हटा दिया। फिर हम लोग देखते हैं कि DU एंड DU के जो एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं वो भी रिजल्ट देने में बहुत बेहतर हैं, उनके रिजल्ट भी आए दिन न्यूज में देखने को मिलेंगे। और जब भी आप डीप एनालिसिस करते हो किसी टॉपर्स का, तो उन्होंने अपना यूजी या अपना पीजी या कोई भी पर्टिकुलर कोर्स को उन्होंने DU या उसके एफिलिएटेड कॉलेज से किया हुआ है। साथ ही साथ JNU अपने आप में हमेशा से टॉप रहा है, JNU के भी चर्चे हमेशा मिल जाते हैं और JNU के भी रिजल्ट देखने को मिल जाते हैं। JMI जो कि खुद अपने यहाँ एक रेजिडेंशियल कोचिंग चलाता है UPSC की प्रिपरेशन के लिए, और कई बार वो तो टॉप के साथ साथ सबसे ज्यादा गर्ल सिलेक्शन वाला भी एक पर्टिकुलर प्लेटफॉर्म है। तो JMI भी अपने जो रेपुटेशन है उसको बहुत ही मेंटेन करके रखा हुआ है। अब बात आती है AU, ऊपर ही आप देख रहे होगे इलाहाबाद। मैंने इलाहाबाद इसलिए लिखा क्योंकि इलाहाबाद UPSC में रिजल्ट उतना देता नहीं है, लेकिन इनके यहाँ पीसीएस रिजल्ट बहुत निकलते हैं। अगर इनके यहाँ दो तीन साल पीछे जाओ तो न्यूज आर्टिकल में यहाँ तक सुनने और देखने को मिला है कि इन्होंने अपने एक पर्टिकुलर हॉस्टल से 26, 20, 16, 17 ऐसे इन्होंने सिलेक्शंस दिए हुए हैं। तो कहीं ना कहीं हमें इलाहाबाद को UPSC के लेवल पे कंपेयर करना चाहिए, क्योंकि उसकी जो प्रिपरेशन है, जो लोग क्वालिफाई किए पीसीएस, वो कहीं ना कहीं UPSC की भी तैयारी करते हैं या कर रहे थे, ठीक है। उसके बाद साउथ इंडियन यूनिवर्सिटीज, जो भी हमारे साउथ के कुछ यूनिवर्सिटीज हैं वो भी अच्छा सिलेक्शन देते हैं, चाहे वो आईआईटी कॉलेज हो, चाहे नीट कॉलेज, आईएमएस के कॉलेजेज हो, साथ ही साथ जो हमारे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज हैं साउथ इंडिया में, वो भी UPSC के रिजल्ट देते हैं। अब आप सरप्राइज हो रहे होगे कि सर इसमें कहीं भी BHU नहीं लिखा हुआ है, जबकि BHU की एनआईआरएफ प्रेजेंट करंट रैंकिंग जो है वो फिफ्थ है, एक बार तो थर्ड पे आ गई, लास्ट ईयर सिक्स पे चली गई। लेकिन मैं आपको बता दूं ये एक राजनीतिक मुद्दा है, आप इसको समझिए। BHU जिसके लिए फेमस है, आज मैं उस वीडियो, इस वीडियो में बताऊंगा। BHU में आना है, UPSC के लिए भी आना, मैं ये नहीं कह रहा हूं, अभी से आप जज मत करो, क्योंकि ये जजमेंट आप खुद करने वाला हो आज इस वीडियो में। मैं आपको हर एक पॉइंट बताने वाला हूं, इतना समझ गए ना? ठीक है, आगे बढ़ते हैं हम लोग। अब देखो बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है, बेसिक रिक्वायरमेंट क्या है, बेसिकली हम लोग इसको जानते हैं। UPSC के लिए आपके पास क्या होना चाहिए, जैसे कि मेरे पास वीडियो बनाने के लिए ये स्टूडियो है, आपके पास क्या होना चाहिए, एक रूम होना चाहिए। वीडियो शूट करने के लिए मेरे पास क्या है, कैमरा होना चाहिए, ये माइक होनी चाहिए, पेन होना चाहिए। आपके पास क्या होना चाहिए, स्टडी मटेरियल होना चाहिए, कॉपी नोट्स होना चाहिए, पेन होना चाहिए।
अब उसके बाद एक सोर्स चाहिए, जैसे ये पूरा ऑपरेटिंग के लिए हमें एक एनर्जी की जरूरत पड़ेगी। वो एनर्जी मैं भी हूं, वो एनर्जी इलेक्ट्रिसिटी भी है, वो एनर्जी वाईफाई भी है, वो एनर्जी कुछ भी है जो इस चीजों को ऑपरेट कर रही है, लाइक माहौल, एनर्जी लाइक वो एक माहौल चाहिए। तो ये चीजें तो हम लोग कहीं भी क्रिएट कर सकते हैं, ऑफ कोर्स कर सकते हैं। लेकिन मैं आपको बता दूं कि इतना आइसोलेट माहौल बनाना एक दिन, दो दिन, तीन दिन, चार दिन, पांच दिन, छह दिन, महीना, दो महीना, तीन महीना ही पॉसिबल है, उससे ज्यादा नहीं। अगर आपके फ्लैट के बाहर बाढ़ आ गया है या आपके फ्लैट के बाहर बहुत तेज से झगड़े हो रहे हैं, बहुत ट्रैफिक है, शोरगुल है, आप कब तक अपने आप को उस माहौल में बना के रखोगे कि हाँ बाहर नहीं निकलेंगे, हम पढ़ लेंगे पढ़ लेंगे। तो बेसिकली आपको एक नेचुरल इन्वायरमेंट की भी जरूरत पड़ेगी। देखो मेरी बात समझो पहले, मैन मेड इन्वायरमेंट की जरूरत पड़ेगी, वो तो है ही। सिलेक्शन में सबसे ज्यादा अगर किसी के किसी का रोल है ना तो वो हमारा खुद का होता है। जब आप सफल होते हो, चाहे आपका बारहवीं का मार्क्स आया हो, चाहे आप कोई गवर्नमेंट जॉब लेते हो, उसमें जो सबसे बड़ा रोल है वो स्वयं का है, क्योंकि मेहनत हमने हमने करी है। ये सब कुछ अगर किसी ने बनाया तो मैंने बनाया, सबसे ज्यादा मेहनत मैंने करी है। आप अगर CUET में सेलेक्ट होते हो तो सबसे ज्यादा मेहनत आपने करी है। हाँ, लेकिन आपके इन्वायरमेंट ने भी उसमें रोल अदा करा है, जो कि नेचुरल इन्वायरमेंट है। बेसिकली मैं उसी की बात कर रहा हूं, ठीक है, इस बात को समझ रहे हो ना। अब बेसिक रिक्वायरमेंट के में चीजें जो मैंने यहां पे लिख रखी है वो है जैसे कि कोचिंग। जाहिर सी बात है कि आप एक रूम में सब कुछ तो बना सकते हो, लेकिन फिर भी आपको कोचिंग की जरूरत पड़ेगी। अब वो ऑनलाइन भी हो सकता है, ऑफलाइन भी हो सकता है। मतलब कोचिंग आप ऑनलाइन करो चाहे ऑफलाइन करो, एक अलग डिस्कशन का मुद्दा है कि कौन ज्यादा बेनिफिशियल है, ऑनलाइन वाला या ऑफलाइन वाला। मैं किसी दिन डिस्कस करूंगा, लेकिन मेरा जो मानना है वो ये है कि आपको एक्सपीरियंसेस जो है वो मल्टी डाइवर्सिटी के साथ लेना चाहिए, मतलब मल्टी डायनामिक तरीके से लेना चाहिए, डायनामिक वे में लेना चाहिए। समझ रहे हो मेरी बात, क्यों ऐसा मैं बोल रहा हूं? ऐसा इसलिए बोल रहा हूं कि आप कुइयां का मेढक मत बनो, क्योंकि आप UPSC की तैयारी कर रहे हो। तो ऐसे में आपको जो प्रिपरेशन कर रहे हो कोचिंग के लिए, आप अपने जहां भी यूजी की पढ़ाई करोगे, अभी आप डिसाइड करोगे किस यूनिवर्सिटी में जाना है, तो वहां पे आप ऑफलाइन कोचिंग कुछ समय के लिए लो। ऐसा भी हो सकता है कि पूरी पढ़ाई करने के बाद भी ले सकते हो, लेकिन हम इन बिटवीन की बात कर रहे हैं जब आप यूजी कर रहे थे तो आप क्या कर सकते हो, आप ये देखो कि आप क्या साल छह महीने की कोचिंग ले सकते हो। वो इसलिए लेना है कि आप ऑफलाइन कोचिंग के ट्रेंड को समझो, वहां पे जब डायरेक्टली इंटरेक्ट होते हो तब क्या चीज सीख रहे हो, वहां पे जब ब्रेंच पे बगल में भी एक लड़का या लड़की बैठा है वो क्या है, वो कैसे पढ़ रहा है, उसको भी समझना है।
उसके बाद उसी के पैरेलल या उसी के बाद आप एक ऑनलाइन कोचिंग भी लो। मेरा यह मानना है कि आप ऑनलाइन ऑफलाइन दोनों के साथ अगर चलते हो तो ज्यादा बढ़िया है। हाँ, ये है कि वो एक साथ लेना है या अल्टरनेट लेना है, ये आप डिसाइड करा, आराम से करना। मैं आपको यहां तक बताऊंगा कि यूनिवर्सिटी में जाने के बाद कब आपको UPSC की वीडियो आपको अपनी प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है, इन सब चीजों पर मैंने बात करी है। मैं पूरे लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा कि BHU से UPSC क्यों नहीं निकलता है और BHU से UPSC कब निकलने लगेगा, ये तक वीडियोज मैंने बनाए हैं और किसी ने नहीं बनाए हैं। आप जाके देखना इन वीडियोज के बाद, ठीक है। सेकंड है औकात। मैं इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि हर किसी का इतना कैपेसिटी नहीं है, इतना पोटेंशियल नहीं है, हम इतना एफोर्ड नहीं कर सकते हैं कि हम DU जैसे कॉलेज के आसपास किसी कोचिंग या रहने के लिए रूम फ्लैट अरेंज कर सकें। मैं आपको यही कह रहा हूं, मैं आपको सही कह रहा हूं, आपको अपने पोटेंशियल के हिसाब से डिसीजन लेना है। बेसिकली एक बात मेरा ध्यान रखना, आप ही को निकालना है ये, तो डिसीजन आपका होना चाहिए। हम लोग DU जिद करके नहीं जा सकते, क्योंकि DU अगर हम लोग ने जिद करके चले गए तो हमें यह ध्यान देना है कि बैकअप में जो हमें पेमेंट भेजने वाला है वो हमें भेज पाएगा कि नहीं। वहां की फीस ज्यादा है, वहां रहने का खर्चा ज्यादा है, वहां के रूम्स बहुत महंगे हैं, वहां का भोजन महंगा है और वहां की कोचिंगें भी महंगी हैं। अब यहां पे जैसे मेरे मान लो 1000 लोग वीडियोस देख रहे हैं, तो हो सकता है इसमें से 100 से 200 लोग अफोर्ड कर सकते हैं, वो हो सकता है DU जाके इन चीजों को अरेंज कर सकते हैं, लेकिन हो सकता है कि उसी में 100-200 लोग ऐसे हों जो कि DU जैसे शहर में जाके पढ़ाई नहीं कर सकते हैं और वही लोग BHU चूज करते हैं या इलाहाबाद चूज करते हैं। तो ये भी बहुत मैटर करता है कि आप उस एक्सपेंसिव माहौल को अफोर्ड कर पाओगे कि नहीं। थर्ड, वो है स्टडी इन्वायरमेंट। माहौल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब आप ये देखते हो कि DU के एफिलिएटेड तक के बच्चे UPSC की तैयारी कर रहे हैं, जब आप ये देखते हो कि उन्हों-, उनकी बेसिक कोचिंग ही UPSC है, जब आप ये देखते हो कि वहां के लाइब्रेरी में जाने के बाद बच्चे जनरली वही सब बुक्स पढ़ रहे हैं जो UPSC के रिकमेंडेड ऑफिशियल सिलेबस है, तो ऐसे में हमारा ये मानस पटल खुल जाना चाहिए कि ये है नेचुरल इन्वायरमेंट जो कि वो यूनिवर्सिटी दे रही है, जो कि बाकी यूनिवर्सिटी में मिलता है कि नहीं मिलता है, इस पे आपको विचार करना पड़ेगा। इसी स्टडी नेचुरल इन्वायरमेंट की बात मैं स्टार्टिंग में आपसे कर रहा था।
कि माहौल बहुत मैटर करता है। अब DU में क्या है कि ये माहौल है, UPSC का माहौल है, कोटा में आईआईटी का माहौल है, नेचुरल माहौल है, सिलेक्शंस के रेट भी उसी हिसाब से आते हैं। हम लोग कभी भी एक व्यक्तिगत व्यक्ति के एक निजी सिलेक्शन से पूरे एरिया को नहीं मेजर कर सकते। एक दो केसेस जो वायरल होते हैं कि हाँ ये यहाँ से छत पहाड़ों में रहती थी, वहां नेट भी नहीं था, लाइट भी नहीं था, सेलेक्ट हो गई, तो आप ऐसे रिस्क तो नहीं ले सकते ना। अब ये देखो ना कि मेजर सिलेक्शंस कहां से हो रहा है, वहां पे वो एनवायरनमेंट मिल रहा है कि नहीं जहां पे आप यूनिवर्सिटी में जा रहे हो। मैं आपको बताऊंगा कि कौन सी यूनिवर्सिटी किस लिए फेमस है आगे वाले पे, आगे वाले स्लाइड पे पूरा आपका कहानी खुलने वाला है। और मैं पूरी उम्मीद करता हूं आप मेरी बात को समझ पा रहे हो। और मैं आपको इसी वीडियो में यह भी समझाऊंगा कि UPSC एक्चुअली फिर निकालोगे कैसे फिर, और इस माहौल में भी जहां पे UPSC नहीं निकल सकता है वहां पे भी कैसे आप अप्रोच कर सकते हो, इस बारे में भी बात किया जाएगा। ऐसा नहीं है कि UPSC निकालने के लिए पैसे होने ही चाहिए, ऐसा नहीं है कि UPSC निकालने के लिए वही यूनिवर्सिटी होनी चाहिए जहां पे वो एनवायरनमेंट मिल रहा है, और ऐसा भी नहीं है कि हमें एक हमेशा से ट्रेंडिंग यूनिवर्सिटीज को ही फॉलो करना है। लेकिन वो एक टास्क है, जो जीता वही विक्रमादित्य। भाई मेरी बात को समझो, जीत गए तो टैग मिलेगा विक्रमादित्य का, हार गए कोई नहीं पूछेगा। तो जनरली इतिहास बनाने के लिए, अपना घर का नाम रोशन करने के लिए डिसीजंस लेने पड़ते हैं। और मैं सच बताऊं, वीडियोज के बीच में ये सब बातें बोल दे रहा हूं मैं, BHU या कोई भी सेंट्रल यूनिवर्सिटीज में एडमिशन तो लोग ले लेते हैं, लेकिन एडमिशन लेने के बाद जिस अप्रोच से यहाँ आए होते हैं वो अप्रोच बस छह महीनों में ना, ये अगस्त वाली जो बारिश होती है इसमें धुल जाएगा। हमारा देश जो है वो स्वतंत्रता दिवस मना रहा होता है और ये अपने एम को स्वतंत्र कर देते हैं, जा बेटा जी ले अपनी जिंदगी। ऐसा होता है, ऐसा होता है, मेरी बात को समझिए। लेकिन कुछ लोग बेहतर कर जाते हैं, आगे निकल जाते हैं। मैं पढ़ने वाले बच्चों को भी जानता हूं और मैंने उनको भी जानता हूं जो स्टार्टिंग में UPSC बोलते हैं और लास्ट में आते आते वो कुछ नहीं बोलते हैं, कुछ नहीं बोलते हैं। मास्टर्स में एडमिशन करा दो कैसे भी करके, ये नौबत आ जाती है। रिजर्वेशन ना हो पर्टिकुलर यूनिवर्सिटीज के तो उनको एडमिशन तक ना मिले, ये है रियलिटी। लास्ट स्लाइड पे चलते हैं जहां पे आपकी आंखें खुलने वाली है, और वो है आपसे एक क्वेश्चन, स्क्रीन पे दिए गए यूनिवर्सिटीज में आप चूज करिए कि आप किस यूनिवर्सिटी में आना चाहते हैं। इस वीडियो को आगे तभी बढ़ाऊंगा जब आप कमेंट करते हो, प्लीज कमेंट करिए। स्क्रीन पे दिए गए जो भी यूनिवर्सिटीज के नाम है उसमें आप किस यूनिवर्सिटी में आना चाहते हो, अभी तक की वीडियो से क्या समझे हो आप, किस यूनिवर्सिटी में आप आना चाहते हो। अभी भी बहुत सारे लोग अपने एम के अकॉर्डिंग यूनिवर्सिटीज नहीं चूज करेंगे, डिफिकल्ट है, डिफिकल्ट है, नहीं चूज कर पाओगे, लेकिन चूज करना पड़ेगा। अगर हमारे जो व्यूवर्स हैं उसमें जो व्यूवर्स को अपॉर्चुनिटी मिल रही है कि हाँ हमारे स्कोर इतने आने वाले हैं कि हम पैसे से भी हर चीज से मजबूत हैं, तो प्लीज वो वही यूनिवर्सिटी चूज करें जिस यूनिवर्सिटी में वो माहौल उन्हें दिख रहा है। और वो बच्चे जो कहीं ना कहीं जूझ रहे हैं आर्थिक तंगी से, जो बच्चे जूझ रहे हैं अपने कुछ और समस्याओं से, वो अपने अंदर एक प्रण लें कि घंटा ये यूनिवर्सिटी का एनवायरनमेंट हम बनाएंगे। ऐसा अगर वो यूनिवर्सिटी ने अभी सालों से भी रिजल्ट नहीं दिया है तो भी हम उस यूनिवर्सिटी में एडमिशन लेंगे और रिजल्ट ला के दिखाएंगे। भाई ये कहां लिखा है कि कोई विश्वविद्यालय ने अगर कभी UPSC रिजल्ट नहीं दिए तो कभी नहीं देंगे फ्यूचर में? भाई आप आ क्यों रहे हो? आप आ इसीलिए रहे हो कि आप यहां आके उस विश्वविद्यालय के संसाधन का प्रयोग करके और उस विश्वविद्यालय का नाम रोशन करिए। आपने जो भी चूज किया है एक्चुअली यही है बेस्ट यूनिवर्सिटी फॉर UPSC. समझ में आया कि नहीं आया? बेस्ट यूनिवर्सिटी आप चूज करते हो, आप बनाते हो, ये कोई भी डेटा नहीं बनाएगा। ऐसा नहीं है सदियों से बीएचयू के रिजल्ट्स नहीं दिखे तो नहीं दिखेंगे। ये जो नई जनरेशन आ रही है इनसे उम्मीद की जा सकती है। बीएचयू के फैसिलिटीज को यूज करके ये लोग इतिहास रचेंगे और ये जिस दिन रैंक देंगे उस दिन मेरा वीडियो बनाने का जो एक मेन मोटो है ना वो कंप्लीट हो जाएगा। ऑनेस्टली कह रहा हूं, उस दिन मैं एक वीडियो बनाऊंगा और मैं अपने उस दिन खुशी जाहिर करूंगा। मैं पिछले तीन सालों से वीडियोस बना रहा हूं, मैं रैंक भी देखता हूं, ऐसा नहीं है, लेकिन बहुत पुराने कुछ भैया लोग के रिजल्ट देखने को मिलते हैं, वो भी बहुत हाई रैंक पे मिलता है, बहुत ज्यादा रैंक के साथ मिलता है। कुछ कोर्सेज में फर्स्ट रैंक भी मिले, सीएपीएफ में सचिन भैया मिले, अभी वो बिहार में शायद पीसीएस ज्वाइन कर ली बाद में। और टीचिंग में जाओ तो बीएचयू के बहुत रिजल्ट देखने को मिलते हैं। इवन टीचिंग में तो पूरे उत्तर भारत में लगभग बीएचयू के ही छात्र सबसे ज्यादा फैले हुए हैं, क्योंकि यहाँ का रिसर्च सबसे ज्यादा फेमस है। और मैं यही बताना चाहता था कि अगर आप बीएचयू चूज करते हो तो बीएचयू का एनवायरनमेंट UPSC का थोड़ा कम है, रिसर्च का ज्यादा है, मास्टर्स करने के लिए ज्यादा है।
आपने स्क्रीन पे जो भी यूनिवर्सिटी चूज किया है एक्चुअली यही है आपका बेस्ट यूनिवर्सिटी फॉर UPSC. मेरी बात समझ गए ना? तो प्लीज आप इन सभी पूरे पहलुओं को समझनी, समझना आप, ठीक है। ऐसी भी नौबत आती है कि कुछ नहीं मिल रहा है तो जो मिल रहा है वही एक्सेप्ट कर लेते हैं। ये अपॉर्चुनिटी हर किसी के पास नहीं कि स्क्रीन पे जितने यूनिवर्सिटीज हैं वो हर किसी को, हर लोग को मिलेगा ही कि हाँ लो चूज करो, BHU नहीं हटाओ, JNU नहीं हटाओ, JMI हटाओ, तो DU दो मुझे, ऐसा नहीं मिलने वाला है। नौबत ये भी होगी ना कि जो मिलेगा वही ले लोगे, लेकिन इस चीज को इंप्रूव करना है कि आने वाले समय में जो आप चाहो वो हो। तो फाइनली जो कंक्लूजन है इस वीडियो का वो यही है कि इन्वायरमेंट मैटर करता है, लेकिन इन्वायरमेंट बनाया भी जा सकता है। अगर आपके अंदर वो जोश है, आपके अंदर वो स्टेमिना है, आपके अंदर वो चेतन माइंड है, कॉन्शियस माइंड है, तो आप रिस्क लो और आप जिस भी यूनिवर्सिटी में जा रहे हो वहां से UPSC क्वालिफाई करके दिखाओ। फिर ऐसे वीडियो की जरूरत नहीं पड़ेगी कौन सी यूनिवर्सिटी के लिए बेस्ट रिजल्ट कौन सी यूनिवर्सिटी देती है UPSC में, फर्क नहीं पड़ेगा। और बाकी अगर डेटा की बात करें तो आप बहुत सारी चीजों को समझ सकते हो कि इलाहाबाद जो है बेसिकली वहां पे कोचिंग्स अवेलेबल है, BHU के आसपास कोचिंग्स अवेलेबल नहीं है, ऑनलाइन का सहारा लेना पड़ेगा, सेल्फ स्टडी करनी पड़ेगी। लेकिन इलाहाबाद जाते हो तो वहां पे ऐसा नहीं है, वहां पे आपको दृष्टि से आईएएस जैसे कोचिंग मिल जाएंगे, विजन मिल जाएंगे, बहुत सारे जो फेमस, अ, UPSC कोचिंग है वहां मिल जाएगा। समझ लो मेरी बात। दिल्ली जाते हो तो वहां पे वो इन्वायरमेंट मिलेगा और वो कोचिंग भी मिलेगी। लेकिन हाँ, अब कोई असम यूनिवर्सिटी से अपना पढ़ाई कर रहा है और क्या वो नहीं निकाल सकता है? निकाल सकता है, ठीक है, वहां कोचिंग नहीं अवेलेबल होगा तो अपना रिस्क लेना ना, फिर अपने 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 ऊपर लेना, ये, ये मेरा काम है, मैं निकाल के दिखाऊंगा। अब कोई बहुत ही, अ, कॉस्टली या कोई यूनिवर्सिटी है जहां पे संसाधन की भी कमी है, तो क्या वो नहीं निकालेगा? निकालेगा। तो प्लीज आप अपने एम को ना भूलें। UPSC की जो भी प्रिपरेशन है, जो उसकी बेसिक रिक्वायरमेंट का, वो अभी से एनालाइज करें। अब आप इस काबिल हो गए हो, इस लेवल पे आ गए हो कि चीजों को समझ सकते हो, वो बेसिक चीजों को अभी से आप कवर कर सकते हो। एडमिशन लेने के बाद छह महीने आराम से दोस्ती यारी, घूमना, नाचना, गाना में बिजी रहना, लेकिन उसके बाद अपनी आंख, कान, नाक, दिल, दिमाग सब खोल देना और प्लीज फाइनली अपनी तैयारी पे फोकस हो जाना, तब जाके आप कुछ बेहतर कर पाओगे। मैं उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपके लिए बहुत ज्यादा हेल्पफुल रहा होगा और प्लीज इस वीडियो को आप अपने दोस्तों में शेयर करिएगा। कोई प्रॉब्लम है तो आप कमेंट करिएगा, मुस्कुराते रहिएगा और आप बताइएगा कि आपके लिए बेस्ट यूनिवर्सिटी फॉर UPSC कौन सा है, मैं कमेंट में देखना चाहूंगा। प्लीज रिक्वेस्ट है आप सभी से। बहुत सारी शुभकामनाएं। जय हिंद, जय भारत।